इन पांच खिलाडियों पर टिक की सारी निगाहे वेस्ट इंडीज दौरे के लिए टीम इंडिया का चयन कहल। मगर बोर्ड इस सीरीज में कई युवा खिलाडियों को मौका देने वाला है। लाने वाले प्रित्वी ने अब तक केवल दो टेस्ट मैच खेले हैं। में नहीं खेलते हैं तो प्रित्वी के चुने जाने की संभाव ना है। मयंक अगरवाल वर्ल्ड कप 2019 के सेमी फाइनल में पहुचने से पहले टीम इंडिया चोटल खिलाडियों से जूज रही थी। औल राउंडर विजे शंकर के चोटल होने के कारण मयंक अगरवाल को उनकी जगह शामिल किया गया। मयंक अगरवाल को घरेलू क्रिकेट में लगातार अच्छा प्रदर्शन करने का इनाम मिला है। कहा जा रहा है कि इस दोरे पर वो नहीं भी जा सकते हैं। इस बीच माही पर चैन करताओं द्वारा सन्यास लिये जाने की खबरें भी जम करवाल हो रही है। इन हालातों में टीम मैनेजमेंट डोनी के उत्तरादिकारी माने जाने वाले रिशब पंत पर एक बार फिर भरोसा जता सकता है। पंत को वेस्ट इंडीज दोरे के लिए विकेट की पर बल्लेबाज के और पर टीम इंडिया में शामिल किये जाने की पूरी संभावना है। इसे में आने वाले वक्त में अगर श्रेस आईयर टीम इंडिया के नमबर चार करम की शोभा बढ़ा है तो को कोई आस्चरे नहीं होगा। नवदीप सैनी दिल्ली का यह तेज गेंदबाज इस रणजी सीजन से ही अपनी धारदार गेंदबाजी से सभी को ब्रभावित करने लगा था। इस सीजन IPL में उन्हें विराट कोहली की रॉयल चालेंजर्स बैंगलोर RCB में मौका मिला तो उन्होंने यहां भी अपनी चाप छोड़ी। बॉलिंग की रफ्तार और सटीक लाइन लिंट से दुनिया भर के बल्लेबाजों को परेशान किया। दुबले पतले लेकिन लंबे नवदीप सैनी के खेल से टीम मैनेजमेंट इतना प्रभावित हुआ कि उन्हें वर्ल्ड कप में रिजर्व गेंदबाज के और पर शामिल किया गया। नवदीप मौजूदा वक्त में वेस्ट इंडीज में ही हैं जहां वे इंडिया एकी ओर से खेलते हुए वेस्ट इंडीज एके बल्लेबाजों की धजियां उड़ाते देखे जा सकते हैं।